क्वेश्चन ये है साथियों, अपने इंडिया में तो पश्चिम बंगाल वाली दीदी सबको प्राप्त जानते ही हैं आप लोग। उन्होंने खेला होबे खेला होबे नाम से खूब जबरदस्त खेल किया। खेल ऐसा किया कि साहब अब वो पश्चिम बंगाल में खेला होबे नामक एक त्योहार ही सेलिब्रेट करने जा रही हैं। हर साल मनाया जाएगा खेला होबे त्योहार। लेकिन एक दीदी और भी हैं और वो दीदी हैं चाइनीज दीदी। तहलका मचा रही थी अमेरिका में, लेकिन china वालों ने उनके पर कुतर दिए। आज के सेशन में हम यही चर्चा करेंगे, कौन सी दीदी हैं, क्या करने जा रही थी, china की दीदी अमेरिका में क्या कर रही थी और अमेरिका ने इनके साथ क्या, china ने इनके साथ क्या कर दिया। तमाम बातें आज के सेशन में पता चलेंगी। आइए जरा सिलसिलेवार तरीके से इस बात को शुरू करते हैं, क्योंकि इसमें जो बातें आपको समझने में आएंगी वो क्या-क्या हैं। सबसे पहली बात तो आपको विचारधारा समझ में आएगी, कम्युनिस्ट क्या होते हैं, कैपिटलिस्ट क्या होते हैं। दूसरी बात आपको समझ में आएगी जो हम लोग आपको टर्मिनोलॉजी के हिसाब से इकोनॉमिक्स के कंसेप्ट सिखाएंगे। बहुत सारी बातें आपको आज पता चलेंगी, तो तसल्ली से इस पूरी कहानी को सुनिए और हम आपको विस्तार पूर्वक ये बात बताते हैं। साथियों क्या है, जैसे अपन इंडिया के अंदर ओबर है, ऊबर है, ओला है, इन सारी कंपनियों की राइड शेयरिंग करते हैं। राइड शेयरिंग से मतलब हुआ अगर आपको कहीं आना जाना है तो आपने ओला बुक कर ली, ऊबर बुक कर ली, शायद नहीं भी की हो तो आपको मालूम होना चाहिए। एक ऑनलाइन एप्लीकेशन होता है जिसके माध्यम से आपको कहीं भी जाना हो आप अपनी गाड़ी बुक कर सकते हैं, टैक्सी को आप अपने मोबाइल एप्लीकेशन से बुला सकते हैं। ये मोबाइल एप्लीकेशन प्ले स्टोर पर उपलब्ध होता है। ऐसे ही चीन के अंदर साथियों एक एप्लीकेशन है और वो एप्लीकेशन कहां पर है, चीन का एप्लीकेशन है और उसका नाम DIDI Application है। दीदी, डी I D I, दीदी नाम से एप्लीकेशन है। तो अब क्या है कि ये जो दीदी ग्लोबल इंक है, इसने अपने शेयर अभी अभी टैक्सी वाली कंपनी है, टैक्सी की कंपनी जैसे ओला उबर है, ऐसे चाइनीज कंपनी दीदी हो गई, ठीक है। इसने क्या किया, हाल ही में अपना जो यूएस का कारोबार था उसको इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग में लेके चला गया। मतलब यह हुआ कि ये इसका शेयर मार्केट में लॉन्च कर रहा था। जैसे ही शेयर मार्केट लॉन्च कर रहा था तो इसके कारोबार को लॉन्च होते ही चीन ने क्या किया साथियों, चीन ने तुरंत इसके खिलाफ जांच बिठा दी और जांच ऐसी बिठाई कि इसके शेयरों में एकदम धड़ाम से बहुत तगड़ी गिरावट आई और जो इसके दिमाग की कल्पना थी कि ये 100 बिलियन डॉलर कंपनी हो जाएगी, केवल आईपीओ निकालते ही ये 75 बिलियन डॉलर कंपनी रह गई, या फिर ये समझिए कि अपनी एक्सपेक्टेशन से 25 बिलियन डॉलर नीचे चली गई। इतना तो कंपनियों का बजट नहीं होता है, बड़ी-बड़ी कंपनियों की वैल्यू नहीं होती है। आप ऐसे समझिए छोटे से उदाहरण के रूप में, इंडिया की लार्जेस्ट कंपटीशन की कंपनी Unacademy है, इसका अभी वर्थ 2 बिलियन डॉलर है। अब आप अंदाजा लगा लीजिए कि उसको नुकसान 25 बिलियन डॉलर का हुआ है, इससे अंदाजा लगाइए कि कंपनी क्या होगी, है ना। 75 बिलियन डॉलर तो अभी वर्थ है उसकी।
यानी कितनी ही Unacademy बन जाए ऐसा हाल है उसका। और सबसे बड़ी बात, ज्यादा दिन नहीं हुए इस कंपनी को शुरू हुए, 2012 में शुरू हुई कंपनी है। तो 2012 में शुरू हुई कंपनी मात्र 9 साल में 75 बिलियन की तो ऑलरेडी है। तो ऐसा क्या हुआ इस पूरी कंपनी की ग्रोथ में? इसकी ग्रोथ स्टोरी अपने आप में काफी इंटरेस्टिंग है और इसके साथ साथ जो china ने इसके साथ किया वो भी बहुत इंटरेस्टिंग है। तो हम शुरू शुरू चर्चा कर रहे हैं कि china ने हाल ही में जो अपनी टेक जाइंट कंपनी है इसके साथ में ऐसा क्यों किया, अभी हम आपको वो बताते हैं। हमारा कैमरा थोड़ा सा हम्म ठीक है, तो ऐसा क्या किया तो आइए मैं आपको बताता हूं। तो साथियों इस प्रकार से <clears throat> चीन के अंदर दीदी नाम से यह कंपनी एग्जिस्ट करती है। अब हुआ क्या मैं आपको वो बताता हूं। ये एक एप्लीकेशन बेस्ड कंपनी है। तो साथियों इसने क्या किया, अपनी प्राइसेस इतनी गिरा दी कि कोई भी ऊबर को बुक ही नहीं किया और सब लोग ले दे करके इसी कंपनी की कार को बुक किए। आजकल मतलब इस कंपनी की हालत यह है कि ये ऑटो ड्राइवर पे काम ये कर रही है, बसेस ये चलवाती है, टैक्सी ये चलवाती है, ट्रक्स ये चलवाती है और साथ में अब china ही नहीं उसके अलावा पंद्रह अन्य देशों में भी ये काम करती है। तो बोले सर ये तो बहुत अच्छे से समझ में आ रहा है। इस प्रकार से साथियों ये दीदी नाम से इसका एक एप्लीकेशन है, है ना। अच्छा, अब साथियों बात क्या होती है अब मैं आपको वो बताता हूं। तो दीदी की कहानी को हम सुनेंगे, लेकिन इससे पहले मैं आपको यह भी बता दूं कि इसकी स्टोरी क्या है, मतलब जब बनना शुरू हुई उस समय इसकी कहानी क्या थी, तो मैं आपको बताता हूं। साथियों आपने china के एक सबसे पैसे वाले व्यक्ति का नाम सुना होगा, अलीबाबा के जैक मा। तो जो अलीबाबा के जैक मा है, जैक मामा, जो कभी बहुत पैसे वाले दुनिया के लोगों में काउंट हुआ करते थे, आजकल लास्ट छह महीने से गायब हैं। क्यों गायब हैं? क्योंकि एक बार उन्होंने china की सरकार के खिलाफ कुछ बोल दिया था। उन्होंने सरल रूप से यह कह दिया था कि china में थोड़ी बैंकों को आजादी दी जानी चाहिए। जैसे ही उन्होंने यह बोला तो कम्युनिस्ट सरकार को लगा कि ये लोग, यानी कि जैक मा जैसे जो लोग हैं, ये हमें चैलेंज कर रहे हैं, मतलब पैसे वाले बन गए लेकिन हमें चैलेंज कर रहे हैं। ऐसी स्थिति में चाइनीज सरकार ने जैक मा को तो अंदर अंडरग्राउंड कर दिया और दूसरा उसके एक आने वाले आंट ग्रुप के ऊपर एंटी ट्रस्ट जांच बिठा दी। एंटी ट्रस्ट जांच का मतलब हुआ जो दुनिया का सबसे बड़ा आईपीओ आने वाला था, यानी शेयर मार्केट में लिस्टिंग होने वाली थी, उसको उन्होंने जांच के दायरे में बिठा दिया, जिससे कि वो बेचारा लॉन्च ही होते होते रह गया। उससे काफी बड़ा नुकसान हुआ और अलीबाबा अब टॉप टेन में दिखाई भी नहीं पड़ती है आपको। छह महीने के भीतर भीतर चाइनीज सरकार ने उसका मामला साफ कर दिया। अब आप तथ्यात्मक रूप से जानकारी सुनिए साथियों, असल में अलीबाबा जो कंपनी है उस अलीबाबा कंपनी से ही एक व्यक्ति थे जिनका नाम था चेंग वेई। मैं व्यक्ति का नाम बता दूं आप लोगों को, व्यक्ति का नाम था चेंग वेई। अब इसको ऐसे समझना, चेंग वेई नामक एक एम्प्लॉय था जो कि काम किया करता था किसमें, अलीबाबा कंपनी में।
2012 में इसने उस कंपनी को छोड़ करके खुद की टैक्सी राइडिंग शेयर करने के लिए एक एप्लीकेशन बनाई। क्लियर है? और उस एप्लीकेशन का नाम दीदी था। क्लियर है? अब जब ये कंपनी बनाई इसने तो ये कंपनी चलना शुरू हुई। 2012 से 2015 में ये सबसे ज्यादा पसंद की जाने वाली कंपनी बन गई और china की ऑलरेडी एग्जिस्टिंग एक ऑनलाइन टैक्सी कंपनी को इसने कंपटीशन देना शुरू कर दिया। जब इसने कंपटीशन देना शुरू किया तो china की जो ओरिजिनल कंपनी थी जिसको यह अपना कंपटीशन दे रहा था उसका नाम था क्यू यू ए। अब ये नाम ऐसे हैं कि हमें लिख के लाने पड़ते हैं भाई, हमें ना ये नाम याद नहीं होते और किसी को भी नहीं होते, चाइनीज नाम है। हम मैंने ऐसे याद रख रखा है कि दीदी क्यों कूदी, है ना, दीदी क्यों कूदी, ऐसे याद कर रखा है। तो ये क्यूडी नामक एक कंपनी हुआ करती थी। क्यूडी नामक जो कंपनी थी ये china की दीदी से पहले एक बहुत बड़ी कंपनी हुआ करती थी। अब आप पूछेंगे क्यूडी किसकी थी, तो साथियों क्यूडी जो कंपनी है असल में ये जैक मा की कंपनी थी। आप पूछेंगे ये क्या करती थी, जैक मा की तो अलीबाबा है। अरे भाई अलीबाबा उसकी ऑनलाइन रिटेलर कंपनी है, जैसे अमेजन है, फ्लिपकार्ट है, ऐसे। लेकिन ये जो क्यूडी कंपनी है ये जैक मा की वो कंपनी थी जो कि टैक्सी के अंदर काम किया करती थी। फिर आप पूछेंगे तो इस कंपनी के साथ इसका कंपटीशन कब हुआ? मैंने कहा 2015 में हुआ। तो 2015 में चैंग वेई की कंपनी दीदी ने क्यूडी के साथ कंपटीशन किया। 2015 में हालत क्यूडी की इतनी खराब कर दी कि जैक मा को अपनी ये कंपनी जो है वो जैंग वेई की कंपनी दीदी से मिलानी पड़ी। तो अब ये दोनों मिलकर के क्या बन चुकी हैं, दीदी क्यों दी, है ना, या फिर ऐसे बना दो दीदी कूदी, है ना, दीदी जो है कहीं से कूद गई। तो साहब दीदी कूद गई तो दीदी कूदी करके एक कंपनी है वर्तमान में। तो वर्तमान में इस कंपनी का नाम क्या है, दीदी कूदी। अब ये दोनों मर्ज हो चुकी हैं। 2015 से इसका मालिक जो है वो चेंग वेई है। अब इसने ग्रोथ करना शुरू किया, ग्रोथ करना शुरू किया तो 2018 में ये एक तगड़ा ऑफर लेके आया। देखिए बिजनेसमैन जो लोग होते हैं ना, इनके पास आइडियाज गजब गजब होते हैं। आइडियाज में ये क्या करके आया कि china की जो कम्युनिस्ट पार्टी है, अब भाई सरकार से पंगा कोई कैसे ले, तो इसने साहब एक जबरदस्त काम किया। और वो क्या किया, china की कम्युनिस्ट पार्टी के ही जो कार्यकर्ता हैं उन्हें ड्राइवर रखना शुरू किया ताकि सरकार का इसे समर्थन मिलता रहे। china की कम्युनिस्ट पार्टी के मेंबर्स को ही इसने क्या रखना शुरू किया, ड्राइवर रखना शुरू किया। और यह कहा कि अगर कोई चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी का नेता है तो हम उसको नौकरी देने के लिए रिकमेंड कर देंगे, वो कहेगा उसको हम रख लेंगे और उसका बाकायदा पूरी ट्रेनिंग देंगे, सब कुछ करेंगे। और तो और हम गाड़ी के ऊपर रेड फ्लैग लगा के चलेंगे। आप देखिए china में रहना है तो क्या-क्या करना होगा, लेकिन बिजनेसमैन लोग समझदार बहुत होते हैं, तो वही किया इसने, गाड़ी के ऊपर रेड फ्लैग लगाएंगे। और 2018 से इन्होंने ये काम भी बखूबी करना शुरू किया। ठीक है सर, तो ये भाई साहब चढ़ना शुरू हो गई गाड़ी की, भाई अब तो बहुत ही बढ़िया है, एक प्रकार से सरकार की कंपनी हो गई, चलती जा रही है। अब, अब क्या होता है, 2019 में china की खुद की ही लैब से लीक हो गया कोरोना, है ना, <laughs> ऐसा हम लोग मानते हैं। अब china वाले तो नहीं मानते हैं, लेकिन जो मैं अपना वर्जन है वो सुना रहा हूं, आप सही वर्जन जानते हैं। तो भाई वुहान के अंदर हो गया कोरोना। अब कोरोना के समय चाइनीज सरकार को फील हुआ कि हमें लोगों को क्वारंटाइन करना पड़ेगा। आपको मालूम है ना, जैसे इंडिया ने अपने लिए एक आरोग्य सेतु एप्लीकेशन लॉन्च किया था, कुछ याद आ रहा हो तो, ऐसे ही चाइनीज सरकार को भी लोगों को मतलब वो करने के लिए, क्वारंटाइन करने के लिए, ट्रेस करने के लिए एप्लीकेशन बनाने की जरूरत पड़ी। एप्लीकेशन बनाने की जरूरत पड़ी तो सबसे बड़ी मुसीबत यह आई कि भाई अल्टीमेटली लोगों के डेटा हमें कहां से मिलेंगे, यानी सरकार को चाहिए था लोगों का डेटा। लोगों के डेटा की जब बात आई तो सरकार हैरान रह गई कि जितना उनके डिपार्टमेंट में लोगों के पास जानकारी नहीं है कि भाई मान लीजिए जैसे अपन भारत का केस लें कि भाई भारत में अगर किसी को बहुत ज्यादा जानकारी चाहिए तो आधार कार्ड से सारे आधार कार्ड का लिंक निकाल लो, वहां से सारा सब कुछ पता चल जाएगा, कौन कहां क्या रहता है, कितनी कलर का आंख है, क्या है, सब पता चल जाएगा, है कि नहीं। चाइनीज सरकार के पास क्वारंटाइन करने के लिए जितनी जानकारी नहीं थी उससे कहीं ज्यादा जानकारी अलीबाबा और इस कंपनी दीदी के पास थी। आपको जान के आश्चर्य होगा कि इसके पास 50 करोड़ लोगों की जानकारी इतनी तक थी कि कौन व्यक्ति कहां जाता है, किस प्रकार की शॉपिंग करता है, उसका किस प्रकार की पार्टी में रुचि है, वो किस प्रकार की म्यूजिक सुनता है, वो क्या खाता है, कहां रहता है, सारा सर्वे इसने करा रखा था। तो भाई सरकार ने इससे सर्वे मांगा तो इसने कहा अरे सर हम तो आप ही की सेवा में हैं, तो ये सेवा जो है वो इनको दे दी गई, अच्छी बात है। तो सेवा जो है वो दीदी क्यूदी ने किसको दे दी, दीदी ने क्या दे दिया साहब, दीदी ने चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी को सारी जानकारी दे दी। आप पूछेंगे सब तो ये तो फिर और अच्छी बात हुई, बिल्कुल अच्छी हुई। लेकिन चाइनीज सरकार हैरान थी कि इसमें इन्वेस्टमेंट कर रही थी china की ही एक कंपनी जिसका नाम था टेंसेंट, जो आपके पबजी वाली कंपनी जानी जाती है, है ना। तो वो जो कंपनी थी उसने इसमें जबरदस्त इन्वेस्टमेंट कर रखा था। चाइनीज सरकार ने सबको बुलाया, दीदी आई, उधर की तरफ से अलीबाबा आए, <laughs> नाम भी कैसे, एक बाबा है एक दीदी है, गजब ही चल रहा है, है ना। और इधर की तरफ एक तंग संग है तेनसेंग, उन सबको बुलाया बिठाया, बोले यार एक बात बताओ, तुम लोगों के पास सही में बताओ डेटा कितना है। बोले सर आपसे ज्यादा डेटा है हमारे पास, आप लोड मत लो। तो बोले ठीक है, तो बेटा थोड़ा डेटा दो हमें, क्योंकि अल्टीमेटली हमें लोगों को ट्रेस करना है। बोले ले लो सर, हम तो आप ही की सेवा में हैं, ठीक बात है। लेकिन मुसीबत यह है कि china डरता है कि अगर ये कंपनियां ग्लोबलाइज हो गई, ग्लोबलाइज होने का मतलब क्या हुआ कि भाई china से कोई कंपनी बाहर निकल गई तो यही वो डेटा कहीं किसी और को ना दे आए। मान लो कि चाइनीज कंपनी अगर यूएस में काम कर रही है तो यूएस में काम करने के लिए उसे यूएस की सरकार की बातें माननी पड़ेंगी, तो यूएस में उसे डेटा सेंटर बनाना पड़ेगा। आप सोचो कि चाइनीज सरकार को जैसे ही यह पता चला कि इनके पास सारा डेटा है।
तो इन्होंने एक लॉ तुरंत पास किया, और वो क्या लॉ था? लॉ ये पास किया कि यदि किसी को china से बाहर डेटा रखना हुआ तो उसको, मतलब अगर china से बाहर डेटा रखने के लिए किसी ने डेटा सेंटर बनाया तो उसके ऊपर मिनिमम डेढ़ मिलियन डॉलर का पनिशमेंट लगेगा। आप पूछ रहे हैं मिनिमम डेढ़ मिलियन का है तो अधिकतम कितने का है? अभी बताते हैं। अलीबाबा पे दो बिलियन डॉलर का पनिशमेंट लगा था, टू बिलियन डॉलर। अगेन ऐसे समझिए जितनी Unacademy की कुल वैल्यू है इतना तो वो एक बार में पनिशमेंट दे चुका है। अब आ गई बात समझ में? तो इस आधार पर समझिए कि अगर कोई डेटा बाहर ले गया तो क्या होगा। अब क्या होता है साहब, इतना सब चल रहा था, कोरोना निकल गया, कोरोना में ये कंपनी सरवाइव भी कर गई। इस बीच में वहां आता है ऊबर। ये 2015-16 के आसपास की बात है। जब ऊबर china आया तो भाई इसने उसकी हालत खराब कर दी, इतना सस्ता माल बेचा कि ऊबर खुद बिक गया china में आके। तो ऊबर की हिस्सेदारी भी इसी ने परचेज कर ली। एनीवे, अब ये वहां से बाहर निकलता है, दुनिया के 15 देशों में अपना काम फैलाता है, इंक्लूडिंग ब्राजील जैसे, ब्राजील अर्जेंटीना जैसे देशों में DIDI Application चलता है। अब ये अमेरिका आता है। अमेरिका आया अभी दो महीने पहले, और आते ही सबसे पहले इसने न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज, जैसे अपने बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज है ना, ऐसे न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज में अपने आप को रजिस्टर कर दिया। रजिस्टर कर दिया तो इसका आया initial public offering. Initial public offering का मतलब होता है आईपीओ आया। जब इसका आईपीओ आया साथियों, तो आईपीओ में बंपर सेल आई, मतलब इतनी वैल्यू बढ़ने लगी कि 50 बिलियन की कंपनी आईपीओ आईपीओ से 100 बिलियन की हो जाती, ऐसा लोगों को फील आ रहा था। पता है क्या हुआ, इधर आईपीओ चढ़ रहा था, उधर चाइनीज सरकार को डर लगा कि कहीं हमारा डेटा ना चला जाए। पता है उन्होंने क्या किया, तुरंत इनके ऑफिस के ऊपर रेड करवाई और क्या कहा कि हम अपने अपने china में इस एप्लीकेशन को बंद करते हैं। जरा सोचिए, आप लोग कहते हैं लोकतंत्र लोकतंत्र, जरा देखिए किस तरह का है भैया शासन तंत्र china का। देखिए क्या बोल रहा हूं मैं, इन्होंने इतनी बड़ी कंपनी का, का क्या काम किया, चाइनीज सरकार का आदेश आता है, और क्या आदेश आता है कि china में दीदी चलना बंद हो जाएंगी। क्यों बंद हो जाएंगी? क्योंकि हमें डाउट है कि इन्होंने डेटा कॉम्प्रोमाइज किया है, चाइनीज लोगों का डेटा इधर से उधर किया है, और हम इसलिए प्ले स्टोर से, जो चाइनीज प्ले स्टोर है, वहां से DIDI Application को हटा रहे हैं। धड़ाम से नीचे की तरफ आ गए। फिर आप पूछेंगे सर ये तो बहुत बुरी बात हुई। फिर कंपनी ने अपना स्पष्टीकरण दिया, अपना आदमी भेजा कि महाराज क्या चाहिए ये बताओ। बोले बेटा डेटा पहले हम ये श्योर करना चाहते हैं कि तुम दे नहीं रहे हो कहीं, क्योंकि इतना वैल्यू तुम्हें कैसे मिल सकता है। तो बोले ठीक है आप श्योर कर लो, लेकिन हमें बताओ तो कुछ तो रास्ता दो। बोले ठीक है, तो फिलहाल हम बैन ये कर रहे हैं कि तुम्हारा एप्लीकेशन, नया एप्लीकेशन डाउनलोड नहीं होगा, कोई भी व्यक्ति जो है वो तुम्हारे एप्लीकेशन को अभी प्ले स्टोर पर भी नहीं ढूंढ पाएगा, लेकिन जिनके पास ऑलरेडी एप्लीकेशन है वो तुम्हारी कंपनी से सवारियां ले सकेंगे।
मतलब तुम अपने ऑलरेडी जो सब्सक्राइब्ड हैं, सब्सक्राइबर्स हैं, उनको अपनी राइड्स जो है वो दे पाओगे, लेकिन नया एप्लीकेशन, नया व्यक्ति हम तब तक तुम्हें एनरोल नहीं करने देंगे जब तक हम ये आश्वस्त ना हो जाएं कि तुम डेटा कॉम्प्रोमाइज नहीं कर रहे हो। अब कंपेयर करो बेटा इंडिया को बैठ करके, यहां इंडिया में बैठ करके बड़ी-बड़ी कंपनियां आंखें दिखाती हैं हमें, कहती हैं ट्विटर कहता है ऐसा नहीं करने देंगे, वैसा नहीं करने देंगे, हैं हमारा डेटा है हम नहीं बताएंगे, डेटा सेंटर कहां बनाएंगे ये नहीं बताएंगे, किसने मैसेज किया ये नहीं बताएंगे। और वहां देखिए इतनी बड़ी कंपनी को दो मिनट में कंट्रोल में करके लेकर के आ गई, और फिर भी वो दुनिया की ये अपने आप में एक मतलब विवादित चीज बनी हुई है कि कैसे वो तरक्की करता है। समझ में आ गई कहानी? तो उम्मीद है कि आपको ये पूरी कहानी अच्छे से समझ में आ गई होगी कि दीदी की राइड कैसे रुकी, कैसे दीदी का जो शेयर प्राइस है वो धड़ाम से नीचे की तरफ गिरना शुरू हो गया। आप देखिए, आप अंदाजा लगाइए कहां पंद्रह डॉलर प्रति बैरल वो चल रहा था, डॉलर चल रहा था, मतलब ऊपर की तरफ निकलते जा रहा था, धार से नीचे आके उनतीस परसेंट एक ही समय पर डाउन हो गया और कंपनी की वैल्यूएशन नीचे आ गई। और अब साइबर स्पेस में इनकी जानकारी हो रही है कि ये किसी प्रकार से कहीं डेटा तो मतलब गलत तरीके से कवर नहीं कर रहे हैं। क्लियर? तो उम्मीद है आप सभी साथियों को यह बात बेहतरीन तरीके से डाटा सिक्योरिटी सहित समझ में आ गई होगी कि इनकी असल में जानकारी डेटा की ली जा रही है। चलते हैं साथियों आगे। ये चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी के लीडर हैं, वर्तमान में जो शी जिनपिंग है, तो अब ये वो एमडी है जिनका नाम क्या है, china मार्केट रिसर्च ग्रुप के। उनका कहना है कि सर हम तो इसलिए जांच जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं ताकि कोई प्राइवेसी ब्रीच ना हो जाए। यही काम इन्होंने अलीबाबा के साथ किया था। अलीबाबा इस समय अपनी आखिरी दिन गिन रहा है। आखिरी दिन से मतलब है जी ग्रोथ इसकी दिखना बंद हो गई है, अब ये लुढ़कना शुरू हो गया क्योंकि अलीबाबा के जैक मा इस समय अंतर्ध्यान हो गए हैं, क्योंकि इनका आंट ग्रुप जो है वो पूरी तरह से दबा के अंदर डाल दिया गया है। तो उम्मीद है आपको दीदी की कहानी जान करके मजा आया होगा। बड़ा सवाल बनता है कि ऐसा क्यों किया, तो आंसर इतना ही है कि china अपने अंदर किसी और को इतना बड़ा नहीं बनने देना चाहता कि वो सरकार को उसके काम से रोक सके। क्लियर? चलिए आगे बढ़। मेरे साथ में आपको ये जानकारी और भी दे देता हूं कि यहां पर जितने भी टीचर्स पढ़ा रहे होंगे उन सबकी क्लासेस आपको एक ही जगह पर, एक ही प्लेटफॉर्म पर मिल जाएंगी। पुरानी क्लासेस, नई क्लासेस, सारी क्लासेस आपको यहां पर मिल जाएंगी, ठीक है ना। हाँ जी, इवनिंग की क्लास हो जाएगी बेटा, चिंता मत करिए, मैंने आपको बोल दिया है ना, हो जाएगी, चिंता मत करिए। हाँ हाँ, और बिल्कुल पीडीएफ भी डाउनलोड हो रही है, जो मैंने लिंक शेयर किया है ना वो बुक वाला, उस पर भी लिंक भी, भी शेयर हो रहा है, ठीक है, चिंता मत करिए, ठीक है। हाँ जी, इसके साथ साथ कैसे आपको ये सब्सक्रिप्शन लेना है, इसके लिए क्या करना है, गूगल प्ले स्टोर से Unacademy लर्निंग ऐप इंस्टॉल करिए, मोबाइल नंबर से रजिस्टर करिए, अपने गूगल गोल्स में आप देखिए या बारह महीने का गोल।